हेलो फ्रेंड्स आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ C-form क्या होता है और उसे हम कैसे online फिल कर सकते हैं C-form को हम CST form भी कहते हैं जिसका मतलब होता है Central Sales Tax यह basically एक business term है और जो लोग भी business activity करते हैं वे इसको जानते ही होंगी और अगर आप नहीं जानते हैं तो पहले मैं आपको बता दूँ कि CST होता क्या है जब भी हम outside state से अपना goods purchase करेंगे तो हमें एक tax देना होता है CST उसका नाम है और वो 5% होता है सपोज आपके goods की amount है 1 lakh rupees तो हमें 5% उसे CST देना होगा जो basically seller sales tax department में ही जमा करेगा later onwards हाँ लेकिन अगर हम चाहें तो ये 5% amount देने से बच सकते हैं और कुछ amount ही pay कर सकते हैं CST के thought पर उसके लिए हमें कुछ करना होगा वो हमें है C form देना होगा और अगर हम C form उसको दे देंगे party को तो हमें केवल अपने goods amount के साथ 2% ही CST देना होगा जो की extra amount है अगर एक लाग का good है तो हमें 2,000 रुपे CST के तौर पर उसे देने होगे यानि एक लाग 2,000 रुपे हम seller को amount pay करेंगे उसके बाद ही वो हमारा good release करेगा लेकिन हम ये C form उसे कैसे थे पहले तो हम ये C form sales tax department से लेया करते थे और से manual fill करके seller को दे दिया करते थे जो seller अपनी CST amount के साथ जो की 2,000 रुपे है प्लस C form जो हमने उसे दिया है वो जमा करा देता था और इस तरीके से हम outside state से अपने goods purchase कर सकते थे I hope guys आपको समझ में आ गया होगा कि ये CST क्या है कैसे हम C form देते हैं party को और हम ये बाद में हमारा goods मिलते हैं केवल 2% tax देखकर पहले ये manually हुआ करता था लेकिन अब online हो गया है